दुनिया में सबसे ज्यादा खपत वाले पाम तेल की कीमतों में भारी गिरावट की उम्मीद है। माना जा रहा है कि सितंबर तक इसका भाव 20 फीसदी गिरकर छह सौ तिहत्तर डॉलर प्रति टन तक जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इंडोनेशिया से तेल की सप्लाई में ज्यादा तेजी देखने को मिल रही है। मिली जानकारी के मुताबिक इंडोनेशिया के शीर्ष निर्यातकों के पास तेल का भंडार बढ़कर एक करोड़ टन हो गया है। ज्यादा उत्पादन के कारण यह अगस्त में भी बढ़ने की उम्मीद है, जबकि सितंबर तक इसका भंडार 90 लाख टन से एक करोड़ टन रह सकता है। माना जा रहा है कि पाम तेल की कीमतों में गिरावट से वैश्विक स्तर पर खाद्य महंगाई को कम करने में मदद मिलेगी, क्योंकि मई और जून में महंगाई अपने शीर्ष पर पहुंच गई थी। इस साल मई में मिस्त्री ने पाम तेल की कीमतों में भारी गिरावट की बात कही थी और अब वो बात सही होती भी दिखाई दी है। अप्रैल में इंडोनेशिया ने तेल के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया था, इससे तेल की कीमतें बढ़ गई थी। वहीं भारत में भी इस वजह से खाने के तेल का भाव ऊंचा हो गया था। हालांकि प्रतिबंध तीन हफ्ते बाद हटा दिया गया। इंडोनेशिया ने कहा है कि वह अगस्त के अंत तक निर्यात लेवी को हटा देगा। वहीं अनुमान लगाया जा रहा है कि रूस यूक्रेन युद्ध खत्म होने के बाद पाम तेल की कीमतों में और ज्यादा गिरावट बढ़ सकती है। Bureau report, market times TV.